Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज मैं आपके सामने जो टॉपिक डिस्कस करने वाला हूँ that is very important, Asian Development Bank ADB के बारे में डिस्कस करेंगे। तो जल्दी से मैं आपको Asian Development Bank के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले एस्टैब्लिश कब हुआ, डेट याद रखिएगा 19 दिसंबर 1966, पहला क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा, इसका हेड ऑफिस कहाँ है, मतलब हेडक्वार्टर कहाँ लोकेटेड है, फिलीपींस में मनीला में इसका हेडक्वार्टर है, ये आपको याद रखना है। थर्ड पॉइंट, इसमें कितने मेंबर्स हैं, क्या ये Asian Development Bank सिर्फ एशियन मेंबर्स हैं इसमें? तो इसमें टोटल मेंबर्स तो 68 हैं, बट मैं बता दूं एशिया पैसिफिक के 49 मेंबर्स हैं और करीबन आप देख रहे होंगे 19 मेंबर्स जो हैं, ठीक है, वो एशिया पैसिफिक के बाहर के भी मेंबर हैं। तो ये मत सोचिएगा इसमें सिर्फ एशिया पैसिफिक के मेंबर हैं, अदर कंट्री अदर रीजन्स के भी मेंबर्स हैं। जब ये स्टैब्लिश हुआ था उस टाइम पे इसमें सिर्फ 31 मेंबर्स थे और India was one of the founding member. याद रखिए जब स्टैब्लिश हुआ तब इंडिया भी इसका मेंबर था। कितने मेंबर्स थे उस टाइम पे? 31, और एट प्रेजेंट कितने हैं? 68। पहला प्रेसिडेंट इसका कौन थे, याद रखिएगा ताकेशी वतनाबे जो है वो उसके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। जस्ट रिमेंबर, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है adb से। अगला क्वेश्चन, adb के करंट प्रेसिडेंट कौन है? तो याद रखिएगा मासात्सुगु असाकावा। प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा जापानीज नाम है, थोड़ा सा हो जाता है, बट याद रखिएगा adb के current president Asian Development Bank के यही हैं, ठीक है। पर्पस क्या होता है Asian Development Bank? Bank जैसा लग रहा है, पर्पस क्या है इसका? पर्पस जो है कि सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो एशिया में प्रमोट हो, रिमेंबर, ठीक है, एशिया और पैसिफिक रीजन में याद रखिएगा कि सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, मतलब पुअर नेशंस को लोन वगैरह प्रोवाइड करना, along with eradication of poverty. This is very important. Poverty को इरेडिकेट करना मतलब इसका एक तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव रहा है, ठीक है। अगर मैं इसकी एक स्ट्रैटेजी पूछूं, एक adb की एक स्ट्रैटेजी भी है 2030 स्ट्रैटेजी। कोई आपसे पूछ सकता है 2030 स्ट्रैटेजी क्या है, किसकी है, तो Asian Development Bank की है, जिसपे याद रखिए इनके एफर्ट्स हैं, इनको इरेडिकेट करना है पॉवर्टी, जो extreme poverty Asia Pacific region में, प्लस इनको अचीव करना है prosperous, inclusive, resilient and sustainable Asia and Pacific. तो आप देख रहे होंगे एशिया और पैसिफिक रीजन को डेवलप करने की बात करता है Asian Development Bank. ओके, क्या इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है? मैंने अभी आपको बताया 31 मेंबर्स थे जब ये एस्टैब्लिश हुआ था और India was one of the founding member, ठीक है। आगे डिस्कस करें adb के बारे में, तो इसका मोटो क्या है, ठीक है, मोटो भी बिल्कुल पॉवर्टी से रिलेटेड ही होगा। तो याद रखिएगा prosperous, inclusive, resilient and sustainable Asia Pacific बनाना है। अभी हमने यही चीज पढ़ी, एशिया पैसिफिक को ये बनाना है और उसके साथ साथ हमको एफर्ट्स देने हैं कि जो एक्सट्रीम पॉवर्टी है वो हम इरेडिकेट कर सकें। तो देखिए वही चीज बार बार घूम के आ रहा है, ये इसका मोटो भी है, ठीक है। आगे अगर हम बात करते हैं इसके 5 लार्जेस्ट शेयर होल्डर, कौन है इसके शेयर होल्डर, तो याद रखिए इसके शेयर होल्डर जो है टॉप 2 में कौन है, जापान और यूएसए हैं, दोनों के पास 15.6% इसके टोटल शेयर हैं। इंडिया इसमें फोर्थ रैंक पर आता है, याद रखिए क्योंकि दो तो ये हो गए, फिर है चाइना 6.4%, फिर है इंडिया 6.3% और फिर है ऑस्ट्रेलिया। तो ये टॉप 5 है, जिनमें से 1 2 तो आपने देख लिया रैंक शेयर्ड है, और फिर थर्ड चाइना है, फोर्थ इंडिया है, फिफ्थ कौन है, ऑस्ट्रेलिया। तो 5 शेयर होल्डर्स है, ये भी याद रखना आपको। इंडिया जो है वो आप देख रहे हैं किस नंबर पे आ रहा है, that is third, third rank पे नहीं फोर्थ रैंक पर आ रहा है, ठीक है। Next main objective, main objective वही पॉवर्टी को इरेडिकेट करना एशिया पैसिफिक रीजन में, ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव है।
प्लस याद रखिएगा कैसे इरेडिकेट करता है, जो पूरेस्ट डेवलपिंग कंट्री है, पूरेस्ट कंट्रीज हैं, गरीब कंट्रीज हैं, उनको क्या करता है, ये फंड्स प्रोवाइड करता है, लोन्स प्रोवाइड करता है, और लोन जो भी रहता है बड़ा कंसेशनल टर्म्स में होता है, मतलब बहुत आपको टाइम मिलता है, कम इंटरेस्ट रेट होता है, रिमेंबर, ठीक है। तो एक्सक्लूसिवली जो याद रखिएगा पुअर कंट्रीज हैं उनके लिए कंसेशनल टर्म्स में ये लोन देता है, तो बहुत अच्छी बात है, कम इंटरेस्ट में लॉन्ग टाइम के लिए आपको लोन अवेलेबल हो जाता है, ठीक है। और इसके प्रोजेक्ट्स आप देखेंगे, मैं आपको इंडिया के भी एग्जाम्पल देता हूँ, इन्वेस्टमेंट करता रहता है, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर में, किसी कंट्री के health care services, finance, public administration system, इन सब में फंड्स प्रोवाइड करता है, रिमेंबर, ठीक है। और इसका जो इंपैक्ट है, मतलब जैसे क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड भी आप adb से किसी भी चीज़ के लिए लोन ले सकते हो, ठीक है। क्लाइमेट चेंज के लिए याद रखिएगा ये सब चीज़ों के लिए फंड्स आपको प्रोवाइड करेगा, ठीक है। और इंफ्रास्ट्रक्चर मैंने जैसे अभी आपको बताया तो वो भी मैं अभी डिस्कस करता हूँ, इंडिया में ऐसे कुछ प्रोजेक्ट चल रहे हैं adb से रिलेटेड। इसकी एक मीटिंग भी होती है, याद रखिएगा, governors of Asian Development Bank, ये गवर्नर्स के ग्रुप है, उसमें इंडिया का कौन मेंबर है, जो फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया होता है, वही याद रखिएगा इंडिया का गवर्नर रिप्रेजेंट होगा कहां पर, गवर्नर्स ऑफ adb में। ये मत सोचिएगा कि राज्य का, state का कोई गवर्नर चला जाएगा, या तो आप सोचिए आरबीआई का गवर्नर चला जाएगा, नहीं, फाइनेंस मिनिस्टर ही गवर्नर होता है इस governor of Asian Development Bank में। अगर ये एब्सेंट है तो फाइनेंस सेक्रेटरी जो होगा वो जाकर मीटिंग्स को हेल्ड करेगा, ठीक है। तो याद रखना आपको फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया। और यूनाइटेड नेशन इसका ऑब्जर्वर नेशन है, याद रखिए ऑब्जर्वर है adb का, यूनाइटेड नेशन ऑब्जर्वर है। क्वेश्चन फ्रेम किए जाते, कंफ्यूज नहीं होना है। और जाते जाते मैं कुछ प्रोजेक्ट्स जो Asian Development Bank ने इंडिया में लॉन्च किए हुए हैं वो आपको पता होना चाहिए। जैसे चेन्नई कन्याकुमारी जो इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बन रहा है वो आपके adb की हेल्प की मदद से ही बन रहा है, ठीक है। बैंगलोर सिटी में जो मेट्रो रेल प्रोजेक्ट चल रहा है वो भी Asian Development Bank के फंड्स की वजह से है। मुंबई मेट्रो रेल प्रोजेक्ट जो है उसमें भी Asian Development Bank के फंड्स की वजह से। तो कुछ एग्जाम्पल हैं कि जो प्रोजेक्ट्स इंडिया में adb की वजह से चल रहे हैं। वैसे तो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, बट हम इंडिया स्पेसिफिक आपको बता रहे हैं। आई होप आपको पूरा Asian Development Bank मैंने बहुत कम टाइम पे जल्दी से बता दिया होगा और आपको यहां पर हर चीज सीखने को मिल गई होगी, ठीक है। प्लस अगर आप हमारे कंप्लीट कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं, जहां पर मैं डिटेल में सारे कोर्सेज पढ़ाता हूं, POLITY, ज्योग्राफी, history, सारे सब्जेक्ट, गवर्नेंस, मेंस के, प्री के, एक बार एप्लीकेशन को विजिट करो, आपको सारे कोर्सेज अवेलेबल मिलेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड करता हूं, मेरे हैंड रिटन नोट्स आप घर तक ऑर्डर कर सकते हैं, जहां पर आपको हर सब्जेक्ट के नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे। कंप्लीट कोर्सेज चाहिए, प्रॉपर गाइडेंस चाहिए, सर एग्जाम कैसे क्रैक करना फर्स्ट अटेम्प्ट में, तो उसके लिए भी आप मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। वहां पर मेरे जो कोर्सेज हैं वहां पर मैं पर्सनली स्टूडेंट्स को गाइड करता हूं। ये सबसे बड़ा हमारा यूएसपी है, जहां पर हम स्टूडेंट्स को पर्सनली गाइड करते हैं। state सर्विसेज के भी आपको कोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे। और अगर वीडियो पसंद आया हो Asian Development Bank का, और कोई वीडियो ऐसे ही क्रिस्प मैनर में आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में तुरंत कमेंट कर दें, कमेंट देख के आपका अगला वीडियो उसी पर आ जाएगा। और ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और जितना हो सके इस वीडियो को आप शेयर कर दो। Thank you.